सबसे पैदा स्टूडेंट माइझ हुँ इस अकड़िमी कEng का अभी भी मैं ही सबसे अवर्ण स्टूडेंट हूँ तो यह नजरिया होता है कि हम siten बनकर सीखें और एक टीचर बनकर पड़ाएं तो माशावला काफी बड़े बड़े टीचर हजरात्स ऑकड़ि में साथ में आप प्रेजेंटेशन पर देखें हैं कि ताइम मैनेजमेंट यखीन जानिए यह बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस टॉपिक के लिए मुझे अलहमदलिल्ला हमारे अजीज जब से कैप्सुल अकैडमी बनी तब से जुड़े वे शहजाद खान मुंबई मे तो वो भी एक बड़े मजबूत पिलर हैं उन्होंने कहा डर्टर साब स्टाइकोलोजिकल सेशन होने चाहिए मैं कहता हूं कि आप लोगों को मैं अपने तरफ से सोचके क्या बताऊं आप लोगों को ही सामने से मुझे आइडिया देना होगा आप लोगी मुझे सामने से ब प्लाइन करते हैं जैसे कि आपने देखा कि लास्ट वीक एक हमरे अजीज मेंबर ने लिखा कि हमको ट्रेडिंग यू का यह भी सीडिय नहीं आता सिखाएं तो अल्हम्द दिल्ला डपर अब्दुलवाजित भाई तमाम हजरात में बहतरीन अंदाजे से ट्रेडिंग यू यूट्यूब पे भी वीडियो आज रात में आ जाएगी इंशालला तो आज इस संडे लाइब में हम बहुत ही यूनीट टॉपिक है मेरे लिए एक बड़ा चालेंजिंग है अभी भी मैं उमुमन मेरे जो प्रेजेंटेशन में मैं नर्वस नी होता साब बता रहा हूं कि आज बड़ा तरफ से एक बड़ी नेमत है कि मुझे बोलने का कॉन पर शुरू से ही था अल्लाद इसको बरकारा कोई भी डिपिकल्ट टॉपिक ट्रेडिंग को सीख लेता हूं और समझा देता हूं और यह टॉपिक बहुत चालेंजिंग था शहजाद भी सुन रहा तो बत उनको यह प्रेजेंटेशन जब से बढ़िया लगेगा इंशादला उम्मीद है कि आप लोग नोट्स बनाएंगे पॉइंट्स को और अपने रियल लाइट सिनेरियो में इसको यूज करेंगे क्या भी सब तयार हैं बुलिए इंशादला जी बिलकुल इंशादला कोई भी एक उल्मा अक्राम या अफिज खुरान बिसम इल्ला करें खुरान की तिलावत से आसिव भाई स्क्रीन बंद और माइक को म्यूट करें से फटा फट कोन आएंगे भाई जलिली सामने आके अपना मुफ्ती अंजाए का अंतरो मैं अल्म्दिल्ला परता हुआ मुफ्त शाहिद से बिसम इल्लाइ मिन श्यतानि र्रजीम बिस्मिल्लाहिर रह्मानि र्रहीम इजा जुल्जिलति अर्द जिल्जालहा वा अखरजति अर्द अथकालहा वा कालल इंसान मालहा युम इदिन तुहदित अखबारहा विएन रबका ऑुहालहा युम इदिन यस्दुरू नस अश्दात अल्युरू अअमालहु वमन यामल मिथकाल जर्रत इंखयर यरह वमन यामल मिथकाल जर्रत इंशर इंखयर यरह सदक अल्लाहु अलजीम माशालला माशालला बहुत खुब बहुत खुब शाहिद शेर आपने तो माशालला इस मजलिस की माशालला शान बढ़ा दी सबसे असल चीज़ को हमारे कामिया भी हमारे खुरान में ही है हमारे दीन में ही है अपने अपने अखलाखियत की भी मुझारा करते हैं एक दूसरे को हम नसीहत भी करते हैं ताके हम अपने आमाल को मजबूतिगी से पकड़े और हम अपने अंदर वो क्या बलते हैं की हैबिट्स लाएं वो आदते लाएं ताके उन आदतों से हम अपने अपने घरवालों को खुश कर सके हम अपने क्या बलते हैं जो भी जिस तरीखे के माहल में हम काम करें वो आफिस माहल वालन को लगो को हम पुश कर सकें सबस्ते असल कुशी है हम अपने रब को मना ले तो अल्ह ताला से दुआ है कि आप तमाम का जुड़ना सीखना और समझना खुबूर करें जजाक अल्हाँ माखेर शाहिद साथ अब मैं अपने प्रेजेंटेशन की तरफ जाता हूँ अगर आप लोग को स्क्रीन नजर आ रहे हैं तो बताईए कि क्या प्रेजेंटेशन दिख रहा है जी दिख रहे हैं तो और दुबारा मैं जैसे प्रेजेंटेशन शुरू कर रहा हूँ तो यह टॉपिक मिक्स्ड टॉपिक है क्यों क्यों आपके पास और दुनिया के जतने भी लोग आज इस दुनिया में जो जिन्दा है उनके पास एक अजीम शान चीज है बहुत चीज है क्या है भई उन बताएंगे टाइम बोलिए वाख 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 हर एक के पास होता है यहां पर एक मोहावरा कहूंगा मैं एक रियल एक्जामपल है दो आदमी थे जिनके पास घड़ी थी दोनों दोस्त थे बजपन में एक ही स्कूल में पड़े एक ही कॉलिज में पड़े एक माशालला बहुत अच्छा इंटलिजन था पढ़ लिया जाके अमेरिका में या त से दस घंटी की जॉब करता था तो उसके भी घात में घड़ी थी और अमेरिकन देटन की हाथ भी घड़ी थी तो उसके दोस्त ने उसको देखा अरे भाई तू इतनी बड़ी घड़ी पर नहीं क्या खिमती हो गोला कि यह शायद दास बारा लाक रुपे की है मेरे पास तो तेर को लग रहा है कि वो वक्त बता रही है घड़ी बट मेरे नजरे से देख यह घड़ी यह बता रही है कि अब मेरा टाइम चल रहा है यहने मेरा वक्त बदल चुका है इसका मतलब क्या हुआ कि उसकी काम्यावी थी यहने उसने उतने ही वक्त में इतनी बड़ी पहरा कर रहा है कि भई मेरी घड़ी एक नमाईश है एक एग्जामपल है मेरी कामियभी का कि आज मेरा वक्त चल रहा है तो आज भी उसी गुर्बत के वक्त में गुजा रहे हैं तो आज एक एक एग्जामपल है कहीं से मैंने सुना था बताना है चाहरा हूं कि हर एक का वक्त वो है इल्म और तीसरी जो रियल में जो हम लोग जो सोच रहें की दौलत है वो है वेल्थ चाहे वो कोई भी एक कॉमोड़िटी के फॉर्म में हो या कैश के फॉर्म में हो तो हमें देखना है कि जो सबसे प्रियोरिटी में जो चीज आई थी वो था टाइम अब यहां पर हमको देखना है कि जो दिन पजर से शुरू हो रहा है या टेक्निकली रात के बारा वजे से दिन शुरू हो जाता है एम और टाइम बारा पीम तक अगर देखें तो पूरा एक एक दिन जब खतम हो जाता है तुवल एम तुवल एम एम तुवल एम अगेन तो बारा प्रेस बारा चौळ के तो हम आप उस चौवीज घण्टे को कैसा मैंच करती हैं यह एक सखेंड काउंट करता है तो यह एक आईडिया था हमारे जनाब सहथा जनाब हुझा उन्हों उन्होंने कुछ प्रेजेंटेशन के फॉर्म में कहा कि डॉक सर्व आप उसको प्रेजेंट करो ताकि हमारे कम्यूनिटी के हमारे एकडेमी के मेंबरान को इसका इंपॉर्टेंस समझे चले दुबारा में पुस्ता हूं क्या मेरा स्क्रीन और मेरे अवास क्लियर है यहां पर सेकेंड स्लाइड में आप देख रहे हैं कि हमारा जो टाइम है उसका डायरेक्शन कहां पर जाना चाहिए उसका डायरेक्शन जाना चाहिए हर एक का डायरेक्शन होता है प्रोड़क्टिविटे के तरफ कि अगर मैं देखता हूं कि कि अलग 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 सकती है हम लोग जो अक्टैमी में बैठेंज वो है हमारा टेडिंग की प्रोड़क्टिविटी यह सोचे कि मेरा जो वक्त गुजरेगा वो मुझे कितना मेरे काम में चाहे वो trading कर रहे हो, चाहे वो आप अपने office में काम कर रहे हो, कि कितनी आपकी productivity और efficiency बढ़ा रहे है, productivity को मैं profit के साथ जोड़ता हूँ, efficiency को मैं probability का साथ जोड़ता हूँ, तो यह आने वाले time में आप लोग उस time से कितना profit बना रहे हो in terms of your trading, और उसमें आपकी trading की efficiency कितनी है, यह जरूरी है कि आपका वक्त उसके returns जरूर आपकी efficiency याने आपके trades में probabilities को increase कर दे और आपके उन trades से profit मिल जाए, तो यह हमारा goal होना चाहिए, यहाँ के अगर आप देख रहे है, बीच में एक slide है, बड़ी dark में लिखीवेस में लिख रहे हैं कि Sir Albert Einstein, जो मारूफ scientist रहे है, वो कहरे हैं कि सबसे बड़ा reason, यानि जो time का, the only reason for time is so that everything doesn't happen at once, यानि आप अगर सुबह में 9 बज़े उठोगे, तो जरूरी नहीं कि हर काम 9 a.m.p. हो जाए, नहीं, time time पे उसका काम होता है, तो यहाँ पे आपको जरूरी है कि आपका हर वक्त वाला वो जो time पे जो काम हो नहीं, for example, कि अगर आप फजर को ठोगे, फजर के उसी time पे फजर की नमास होना जरूरी है, यह नहीं कि आप रात में लेट सोगे, सुबह में लेट उठोगे, बात में नमास पड़ोगे, नहीं, तो उस फजर की नमास की एहमियत और effective risk तभी आएगी, उसके बतायो time पे प अगर देता हूं, तो उसको बोलता हूं कि 30 minutes before breakfast, अगर वो 30 minutes after breakfast करेगा, तो याने उसने उस time को जाया कर दिया, इस तरीफे से इस स्लाइट से यह बताया जा रहा है कि आपको अपने जो जो काम होते हैं, उनको सही time पे सही effectively करना है, यहां से आप अगर आपने notes बनाना चार है, तो बना सकते हैं, पूरा presentation English में है, मैं कोशिश कर रहा हूं कि बहुत simple understanding कुर्दु में समझाओ, time का management हमारे लिए क्या जरूरी है, मैं तो बलता हूं भी है, जरूरी है, सबसे पहले मैंने बता दिया कि उस time पे जो काम किया जाता है, वो time से आपको results मिलते हैं, क्या results मि moOR blade coping मेरे trade से profit होना है, मेरे trade से lost होना है, यह अगर lost ले रहा हूं, तो मैं मेरी productivity को better करना है, मेरी quality को improve करना है, यह नहीं कि trade में नुकसान हो रहा है तो trade कीज़ती है, नहीं, trade में नुकसान हो रहा है तो तुमारी trading skill में गलती है देखना है, तो इससे आप क्या करोगे, productivity you increase जब हम कोई एकर काम कर रहे हैं या कोई आपने ट्रेडिंग की पूरे दिन में आट घंटे में हम बठे वें यह ज़रूरी है कि आपको बैलेंस करना ज़रूरी है आपकी जो पर्सनल लाइफ है आपकी जो वरकिंग लाइफ है इसमें बहुत अच्छा सा बैलेंस रखकर चलन है अगे रित बालेंस नहीं रखे दिन रात एक ही काम में लगें दिन रात लग दिन रात परसनल ये लग पे लगें तो बैलेंस नहीं हॉ ईससे क्याиков घर में बठे रहेंगे तो स्ट्रेस बढ़ जाएगा बीवी बोलेगे तुम घर पे बठेंगे जाके कुछ कमा के लाओ घर की जो है जरूते पूरी कदमी तो स्ट्रेस बढ़ जाएगा तो समझ में यह आना है हम लोगों की भी हमारा जो 24 घंटा है उसको बैलेंस करना है जी बुलिए यहां तक बात सही है के गलत है समझ में आरी सबको तो आगे अगर आप देख रहें तो यहां पर एक एक स्लाइट पर माशला कितनी बहतरीन पॉइंट्स बताई हुए अब हम कल से या आल्डी आप इसको कर रहे हैं बहुत अ सबसे पहले दर्जे पर काम करना यानि कल अगर दिन जब शुरू होता है करने के लिए हजारों काम हो सकते हैं सुबह से लेकर आप तक आप बहुत सारे कर सकते हैं दोस्तों को मिल सकते हैं रिष्ट्यारों को दावात को बला सकते हैं भूमने जा सकते हैं सो सकते हैं कि सब क को हमारा दिन को कामियाभी के तरफ लाना है तो हमको अपने प्रारिटिस को एडेंटिपे कर देंगे आपको डिसाइड कर रहे हैं कि आपको लाइफ में क्या चूप करना है उस एच्विमेंट के लिए आप सुबह से प्लाइनिंग में लग जाएंगे सके हमको हमारे जो भी दिन के काम हैं उनको अलग अलग टास्क में डिवाइड करना है अगे चलकर पता चलेगा कि जिसके भी पास एक ताइम पर दो कामा जाते हैं आप बोलते हैं कि घरबे भावी बोल रही है या हमारे मा बोल रही है कि भाई जाके बाजार से दूद ले कि आ चाय बनानी अर्जंट है तो दूद लाना भी इंपोर्टन काम है चूंकि चाय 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 यह सब के लिए अब उसी टेम पे आप देख रहें कि आपका बच्च जोर जोर से रो रहा है अब वहां पर अर्जंट वाला काम क्या था को बता सकता है दूद लाना की बच्चे को रोड़ते हुए सहला ना अच्छे को चुपकर रहा ना बिलकुल तो यहां पर आप देखिए माशालला मैंने दो एक्जामपल दिये आपने बता दिया नहीं सर अर्जंट काम तो बच्चा बिलबिला के रो रहा है हो सकता है डाइपर भर गया होगा हो सकता है उसकी दूसरी जरुत होगी हो सकता है कुछ भी हो सकता है तो हमको ना यह नहीं कि बच्चा रो रहा है तो छोड़ देंगे जाके बादा आप दूद लाएंगे नहीं उन्सां के साथ लगावा है सारा दिन वह बैलेंस नहीं कर पाता प्राइरिटी स्मझ रहा है तो इन प्राइरिटीज को समझने के डुनिया की काकि सरे जो साइकोलोजिस्ट्ट्ट्ट्स्स हैं जो आखते सिटिक दॉक्त्रम हैं उन्हें इस अपनेसाब से इस तड्री को किया अच्छी चीज क्या है एक भाई साब जो है जिनका नाम है आइशनोर आइशनोर कौन है यह पर पिच्चर में दिख रहा है इनका पूरा नाम है ड्वाइट डेविड आइशनोर यह युनेटेट स्टेट्स आप अमेरिका के प्रेजिडेंट रहे हैं कब से रहे हैं 1953 से लेके 1961 तर मगर वो प्रेजिडेंट बनने से पहले जो वर्ल्ड वार्ड टू हुई थी उसके वो कॉमांडेंट इंचीप याने जेनरल कॉमांडर जेनरल जैसे सुप्रीम कॉमांडर कहता ना यह तो सुप्रीम कॉमांडर मतलब पूरी अमेरिका की जो एर क अर्मी की जो आर्मी थी उसकी यह हेड कर रहे थे उसके बाद उन्होंने प्रेजिडेंट शिप्लिक इनका नाम ता आईश नौर इन्होंने क्या है अपने जो आर्मी के जवानों को नहीं टास्क बना के दिया बोले कि वह तुम यह चार इस्व में अपने कामों को डालो इस पर आप ज़रा धान दीजिए मैं हो सकता है आपको एक होमर इसी बुनियाग के देशिस क्या है आप लोगों समझना चाहिए कि ये डेविड आईशनहोवर जो एक आर्मी का चीफ था उसने उसकी प्लैनिंग आर्मी को जिताने के लिए इस तरीखे से की और आज तक इसकी प्लैनिंग को लोग अपने अपने फील्स में इस्तेमाल करते हैं बहुत इंपोर्टेंट स्लाइड है समझ कि जो भी हमारे कल सुबह से जो काम आएंगे उनकी आप प्रायोरिटीज कैसा करेंगी जै होता होता है इंपोर्टेंट और नॉट इंपोर्टेंट अब इंपोर्टेंट में दो उसमें अर्जेंट है एक नॉट अर्जेंट है यानि अगर यह कौड्रेंट वन में आपका कोई काम गिर रहा है तो उसको फोरन करना है डूइट नौ इमेडिएटली करना है वहां पर ट्रेडिंग में बाई सेल करते हैं वहां पर आपको आगे की स्लाइट में पता चलेगा कि कुण सा काम इंपॉर्टेंट है इस तरीखी कि आपको बनानी पड़ेगी कि इंपॉर्टेंट काम क्या है उसको आपको फ़ॉरा नहीं करना कि इसके बाद नेक्स्ट स्टेप जो आता है चीज़ा क्या काम होता है वह है दीसाइटर करने दूद लाना था थीक है बच्चे को मैंने ठीक कर दिया पांच मिड़ बाद 10 मिड़ इस काम को बागम कर लेट हूँ अच्छी चीज़ है कि आपको नरफ इंपोर्टेंट दी मप्यांति आप चाहे तो अरडन को कर सकते आक आपट लौर meu कि घरने अगर आपको कोई सामान की जरूत ग्रैड लाना है बहुत से लाना खेए तो वहां पर क्या कर सकते हैं कि आप आलेन वोडर कर सकते हैं वे Lorz या कोई भी चीज़ तो वहाँ पर एक काम को आपने नॉट इंपोर्टेंट डाला और इस तरी से कड़ डाला आपने मैनेज कर लिया चाहे आप अपने घरके नॉगा रहे उससे मगा लिये या आपने ऑनलाइन से ओड़र डालके कर दो नॉट इंपोर्टें और हमारे होती नहीं है जहां से आपको पूरा मैटीरियल पूरी तालीम फ्री मिल रही है तो ऐसे कामों को क्या करेंगे बनाते हैं आप लोग ऑनलाइन इसमें पार्टिस्पेट करें इसे लिए मैं नहीं जा रहा है कि इस प्रोग्राम को म्यूट करें क्योंकि सब्जक्ट बड़ा बोर है दल है बड़ माइचाना को इसके अंदर बहुर इंट्रेस्टिंग बनाया जबरदस्त तो यह जितने भी आपको यह स्लाइट पर जो गए थी तो भई उसको हॉस्पिटल लेके जाने तो इतने सारे कामों में क्या आपको लगता है सबसे पहला काम इसको करना चाहिए बताईए जी कर दिदू कि मैं बोलता हूं आपको नको कि चमनलाल सेटिया के स्टाक उठाओगी या बच्चे को उठाओगी अब जो बंद चमनलाल सेठिया को उठाया कामयाब होगा की क्या होगा बताओ अरे बोलो जी कामयाब नहीं होगा नहीं होगा बच्चे को भी शान पत्ती दिखालो बच्चे को तो पहले उठाए कि चमनलाल बूठाए तो यह कामों को आप priorities करते जाओ, मज़ा आएगा, next, second आपको काम दिखिए, send clients work by evening, अब आप दिख रहा है कि यह आपना नौकरी है, अब आप में इन, माइक को मुट कर ले, क्लाइंट का काम आगया, आपकी नौकरी है, आप office में बैठ है, boss ने आपको जो है, यह urgent बोलता है, तो आपको उसको करना है, अगर इस काम को मैं compare करूँगा, कि मैं इसको exercise करना है, बोलो, कौन सा first करोगे, यह तो पहले करता है, येस, तो आपने priorities, इन दोनों में मैंने example जो आप टेबल के साइड में जाके exercise करते बठेंगे, बोली भई, बेखुफ कोन है, exercise करने वाला ना, exercise करने वाला, जी, तो यह होता है, यह जो चीज है ना, यह आईशन होवर है, प्रेजरे ने बना याद रोके इस ने उस जमाने में आप से 90 साल पहले यह टेक्निक बता दी ना, 1934 में जब वर्ड वाल टू स्टार्ट वी थी, 1934 से टेक्निक कहीं पर भी गूगल कर लो, सब कर लो, आप लोग को इंशालला, हमारे जुबेर भाई, मंसुरी भाई ने माशाला जबरदास आप एक गूगल करूम का एक्स्टेंशन भी देने वाले है, था कि आप बोलेंगे कि डर्टर नाइम साब होमर्क दे दिये, बोले कि पूरे बैक टेस्टिंग करो, तो यहां पर आपको इमने डेडलाइन दे दिया, मंडे की सुबह के ओपन से करना है, तो यह भी करना है, और आपको जो है ना, फैमिली टाइम भी देना है, तो अब आपको इसमे नहीं पता कौन से डेडलाइन है, हो सकता है, आपका अगर डेडलाइन 30th of every month से पहले करना है, 30th of माहिने की salary के एक दिन पहले आपको डेडलाइन खतम करना है, तो जब दुबारा यह वापस most important हो जाएगा, तो समझे, इस तरीखे से आपकी list अपडेट होनी चाहिए, इस सरीखे से आप कल से जिसको यह session पसंद आया, वो list बनाएगा, वो list बनाके इन चार कॉर्डरेंट में अपने कामों को घुमाते फिराते रहेगा, उसी के साथ साथ, अबे not important है, चाहे तो आप इसको करो या नहीं करो, यहां पे दो examples है, for example, आपकी request by family members, कुछ एक request आई है, कि भाई मुझे जो है आप एक घर की पूरे जरूते पूरे कर दे आपने, यहां पे request आई है कि घर के अंदर fridge खराब हो गया है, तो आप एक fridge बदाओ दे, काम चल रहा है, और साथ में family बोल रहे है कि भाई मुझे जो है आप एक नई TV लाके दे, तो बताए, इन दोन में स प्राइटेस को सा करेंगे आप, अच्छा प्राफिट करके आई से रिक्वेस्ट को पूरा करते, बात समझ में आगे भी आप लोगों को क्या बल रहा है, किसी के साथ, आप बोलेगे कि भाई, हम लोगों को ना, Capsule Academy पे मीटिंग चल रहे है, Capsule Academy पे एक मीटिंग चल रह मीटिंग है, अब आपको डिसाइड करना है कि मीटिंग इंपोर्टेंट है, अनिम्पोर्टेंट है, और साथ-साथ में आपको एक टाइम रहा है कि भाई, मैं बाइट के जो ना, फालतो के जो ना, नेट्फिक्स पे, एमेजॉन पे एक दो-चार पिछरें देख लोगों, तो आप उस मीटिंग को एटेंट करोगे, इंपोर्टेंट तो नहीं है, पता है डाक्टर साथ रिविजन ले रहे हैं, वन पॉर्ट जरो का, टू पॉर्ट जरो का, तो आप क्या इंटरनेट पे फिलिम देखते बठेंगे या या अनिम्पोर्टेंट मीटिंग को हूँ, तो इसी तरीखे से जो आईशन होर की जो मैट्रिक्स है ना, हर एक फील के लिए अलग लग बढ़ती है, डॉक्टर के लिए अलग बढ़ती है, डॉक्टर बोलेगा, एमर्जनसी केस अभी देख लेता हूँ, ओटी केस प्लैन कर लेता हूँ, पॉलॉप केस अगले इसी तरीखे से आप लोग बैट कर इन चार बॉक्स को बढ़ाओं, मैं आपकी बनाने में मदद करूँगा अर्दी अंड़ प्रेसेंटेशन, तो आप लोग कल से अगर इस बॉक्स के ऊपर काम करोगे, एखीर मानी आपके पास काफी टाइम बच जाएगा, तो सेशन को मै मैं और जारा आगे लेके जाता हूं, कि जिसके पास भी 24 घंटे हैं, उससे मेरे रिक्वेस्ट है कि वो रोजाना, अर्ली मौनी, दस बारा मिनिट प्लैन करे अपने दिन को, जब मैं जमात में था, सबसे पहले फजर के बाद अमिर साभ इठा के मश्रा करते, उस मश्रे मे में पूरे 24 घंटे की प्लैनिंग करते थे, माशालला, अब वो मश्रे में टै होता कि कौन पकाएगा, कौन खिदमत करेगा, तो इसी तरीखे से आप कल मंडे को प्लैन करना, 9-15 बज़े को मार्कित खुलेगी, सुबों में फजर पढ़ूँगा, फजर के बाद धर के ग्र कौन नहीं हो रहा है, कुछ चाम नहीं हो रहा है, सिर्फ प्लैनिंग हो लिए, अगर ये प्लैनिंग नहीं करोगे, तो आपके दो घंटे बिनीव बेस्ट होंगे, और तो आपने मश्राइ नहीं किया, घर में दो भाई है, अम्मी ने बोले थे, घर के जो इना कुस्त भी में बात गई, मश्राइ नहीं हुआ, शाम को देख रहे हैं तो वही चीज़ें खरीद के लाया है, और एक भाई ने भी वही चीज़ें खरीद के लाए, जाओ अपस ही भाई जाएगा, मार्केट को बिल दिखाएगा, उस चीज़ों को रिटन करेगा, तो यानि मिस्मैच ह हो जाएगा, अगर हम पूरे घरवाले बैट कर, शुरू के 10-15 मिर्ट, 10-12 मिर्ट इन्वेस्ट नहीं करेंगे, विलिव में 10-12 मिर्ट की भी जरूत नहीं है, अगर आप 2 मिर्ट भी मश्रा कर लो ना पूरा दिन का प्लान हो जागा, आप प्लान हो जागा, मुझे पुल डेकेट निपट तो जो कम करना निपटा निपटा पर पर निपटा देता हो, शाelles के लाध का करना है, तीन बने कि बाद दो यंद्टी सो जाता हहूं, असर के मोगनीं की पीच में कुछ एक्सराइस कर लो जह कहीं तो जाओ, तो यह प्लानिग आपकी, अपनी घर की करना जरूरी है आप हम क्या करेंगे टाइंग की बॉन काउनल लाना है उस दिन बच्चे को ड्रॉप करके आना है सुभो में बच्चे की स्कूल की फीज जमा करना है स्टेशनरी लाना है यानि कुछ काम मंदे को मिलेंगे उसका जो खतम हो सकता है कि आज दिन के अंदर बच्चे की फीज भरना है तो आप प्लान कर लो जुमें को ट्रेडिंग खतम हो जाएगी मैं दावत पर जानी है तो आप अपने तरफ से उनको प्री टाइम बता हो उनका अपना प्री टाइम बता हैं अभलेंगे यह जिन पर यह ताइम पर लो और वो काम लिप्ता लो यानि एक जो तरीखा है अपने डाइरेक्ट लेट पर काम करने का कुछ आप जब सुबह में मश कर लेता हूं अपने अपसे अपने घरवालों से और यह काम करना है कि उसका खाना कैसा मंगा है या किसी और जरौत होगी जैसे किसी सब्सक्राइब की घर पे कारपेंटर को बुलाना है आजकल तो आउनलाइन कारपेंटर भी आता तो मैं कुछ जाके मार्केट से या बाज सब्सक्राइब कराना था वहां पर दो चार घंट के वेस्ट होने से अच्छा है दो मिर्ट में मैंने आउनलाइन बुक कर लिया उससे बहतरीन कारिगर में मिल गया ताइम भी बच गया तो मैंने आप एक हरों कि आपने अपना काम निप्टा लिया आज कर मेरा जो प्रेजने हैं हमारे जो हम लोग जो डैली मीटिंग करें डैली जो सीक रहे उसके इतवार से में कि अपने घर के काम को निप्टा ना यह नहीं कि आप बोल दिये नहीं कराता परनीचर खराब है तो खराब होने दो बैटना तो बैटो तो यहां से फैमिली चैलेंज की तरह से एक्सेप्ट करना है और अपने प्लैनिंग के हिसाब से उस काम को निप्टा अब यहां से बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें आएंगी इसको आप और से हमारी जो भी काम होंगे उसमें डिस्ट्रैक्शन आएंगी उन डिस्ट्रैक्शन को हम टेलिग्राम भी है वाटसप भी है और पतानी स्ट्राइब चाट है मोबाइल की रिंग्टोन में मेसेज्जे से टेलिग्राम में 10-10 चैनलों के मेसेज़ें अरे सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शन यही है मोबाइल में टंग आवाज आत रिता होता नहीं होता खुद को और पैमिली को बताइए जी बुलिए ज़रा समाइक पे मैं इस को हटाने के लिए मेरा मोबाइल तो सैलेंट नमाजों के टेम करता हूं बट टेलीग्राम में नोटिफिकेशन्स सौंड बंद कर देता हूं क्यों अरे बैठा हूं मैं कॉंसलेट कर रहा हूं टन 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 मैसे आ रहे मेरा पूरा फोकस ही हड़िया यह में नाइन देख रहा था गलती से यह में 20 देख लिया समझ में आरी बात तो इसी तरीखे से आप अपने अम्मी के सब्सक्राइब करते हैं यह डिस्ट्रैक्शन नमबर वन तो आगे से आपको ध्यान रखना पड़ेगा यह डिस्ट्रैक्शन परसें रोजाना लोगों को आते हैं वह आपको फोकस से हटाते क्योंकि फोकस बतला था आपने माबब की खिदमत का फोकस रखाता ट्रेड लेन यह डिस्ट्रैक्शन से हमको बचना है उसी तरीखे से आपका यह पहला आइडेंटिफाई करो कोई भी काम जबाब कर रहें उस काम के दौरान डिस्ट्रैक्शन को खतम को सकेंड हर काम का अपना एक एक टाइम लोकेट को और एक्जामपल आप लोग कितनी देर टेलिग्र पर बताईए बोलो भाई थार गंट तो आप क्या करो आज से टाइम अलॉक टिन में हर साट मिनिट के एंड पर पांच मिनिट में सिया शेक्ट तो इससे क्या जाएगा अगर दस घंटे भी आपको टेलिग्राम देखना था तो दस घंटे निट पांच मिनिट सिर्पचास म आपका होगे ताइम इस वैल्यूबल एसेट याद रख लिजिए एक्जामपल देखो बिलगेट्स के पस्त पता है कितना पैसा है वो और डॉलर से अगर बिलगेट्स के सामने कोई जाके हंड्रेड डॉलर की नोट डाले हंड्रेड डॉलर की नोट गिरा दे और चलते जा इसकी कितनी बड़ी एहमियत हो गई कि वह अपना टाइम इन तर्मस अफ अर्णिंग देखेंगे तो बहुत ज्यादा टाइम को बचा के कमा रहा है तो हमको भी अपने टाइम को अलॉकेट करना है इमेल देखने के लिए डाइली दस-पंदरा मिट एना मेसेज़ चेक करने तो जवाब देदो जी होगया यापका सकेंड मेजुडि डिस्ट्राक्शन यानि की वो चैटनल में क्या होओऊ युलियुड काộc पंडर पर सब्सक्राइब करें और हम अपना वर्क जोन ऐसे बनाएंगे जो पहले बताया गया प्री वर्क एंविरॉन्मेंट विटाउट सिंगल डिस्ट्रैक्शन और साथ वे यह वर्क जोन बना लिए इस वर्क जोन में भी आप बोर हो सकते हर पक्चीस मिनिट को पांच मिनिट का प्रेक लो मैं करता हूं मैंने अल्डी एक मेडिकल के क्लास जिसमें कहा था कि हर घंटे में या हर पचास मिनिट में आपको खड़ना है पैरों को हातों को स्ट्रेक्श करना है जरा सा अपनी ऑफिस चेट के पास घर के टेवल के पास चलना है आना है तो यह प्रोमडोरों टेकनीक कहा जाता है कि जिसमें आप बैठे वे हैं आया आप अगर खड़के भी काम कर रहें या को को फोकस करें 25 मिन के बाद ब्रेक लो जो अगले जो 25 मिन रखना बड़े फोकस हो यानि आदी घंटे तक चाटां देख रहे ठक जाते अंख्यां भी पांच मिन अंखों को बन करो उठो जला सा उपर नीच चलो फिरो और दुबारा वही क्राम को रिपीट करो प्रोमडों बनाएं जैसे कि अपने कल से आलड़ी आप कर रहे हैं तो बड़ी मुबारक बात है नहीं अगर आप करना है यहां का अच्छा एक प्रेजेंटेशन है जिसमें बता रहे हैं फाई पीस को रिमेंबर के लेटर पी सबसे पहले ही बारम हमरे टीचर हज़रात को सबको कहता है कि सबसे पहले जो एसेंशियल काम हमारे जो है बिवर जो प्रेजब और अपार है इसलिह नालता हूं कि मुझे जालता तो तुम्हें याद है मुझे पढ़ना तो जब मैं बोलके पढ़ता उना तो शब्रूर पढ़ता हूँ प्रोड प्रारटी अपने को क्या करना है सकें सिच किया है इसे प्रोड़े के अंग हो मिलेगा अगर कहीं पर भी कोई situation आ गई काम रहो peaceful रहो वहस को जीतना हुशारी नहीं है बहस को हार के उस आदमी का दिल जेतना हुशारी है वहां पर आपको peace मिलेगा अगर कोई दो चार लोग वहस कर रहे हैं एक ही माने मेरे साथ होता है कि आप उस भेस में सही बी हुँए आपकी पॉइंक वैलिडी भी है आप उस बहुत को जीत जाओगे मगर आप पीस को खोड़ोगे कि कई बार मेरे साथ होए तो इसलिए मैंने बला भई जाने दो याद हाँ तू सही है मैं गलत एक ही मालिए उससी नेक्स्ट सकेंड में आपके दिमाग में आपके बोड़ी में जाने पीस है जाएगी यह बताई वह मैं बात करेक्ट बोल रहा हूं बोल सकते है तो डोंट ट्राइट तो विल्न डीवेट ट्राइट विन दा बैटल जाओ बट्ट जिंदगी वह बैटल में कहीं है तो आप प्रांग हो जाओ को जो थर्ड पॉर्ट क्या है पॉर्ट प् अब आप अगर बोल रहे की भाई कोई एक टास्ट रेता हुँ घर काटने का है अगर चावल धोने का है तो भी उसका पॉसिटिव और देखे काम करें यह मत देखो कि या बीवी का काम है मैं तो आरे पॉसिटिव दो ना मैं उसको दो तो आपको हर एक काम में यह नहीं कि नेगेटिव धुनी और फाइनली तो फिफ्ट पी है पेशन्स हमारे स्टॉक मार्केट में पेशन्स इस की टू सक्सस इसके अलाव नहीं यहां पर मैं कोशिश करता हूं कि पेशन्स नहीं रहने का नुखसान क्या है को सही टाइन पे आना और पेशन्स का होना अब आप लोग चार्ट लिखातों कि आप लोग सिर्फ टाइम मेंजमेंट पर बोर रहें चार्ट नजर आ रही है सबको जी बताइए यहां पर आप देख रहें एक बिस्मिला खानी वर्टिकल लाइन पर वीकली चार्ट है यहां पर मन्त के चार्ट में हिस्टोग्राम वन बन गया था फार्म के अंदर एंट्री ले लिए छोटी सी कंपनी थी उस ताइम पर पांसु-छेसो क्रोड थी 33-34 रुप पिंड में लिए 25 परसेंट उसके अगले वीक रेड केंडल बन गई निकल गए तो आप लोगों से सवाल पुछनों क्या यह सही ताइम था एक्षिट का क्या यह सही ताइम था एक्षिन का बताएंगे कोई नो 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 नहीं हमें इतना खुश 40-50 परसेंट लेकि इतना खुश इतना खुश कि बोलते गए मेरे से बड़ा ट्रेडर कोई नहीं समझे रहे बाता क्यों पेशिंस नहीं रहा सबर नहीं रहा अब आप क्या देखो क्या होगिया उसके बाद मैं टाइम मैनेजमेंट के इसमें इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि मैंने पहले खा कि मैं जो भी बताऊंगा रियल लाइफ एक्सपिरियंस से बताना है रियल लाइफ एक स्क्राव यह खतम हो जाएगा अभी आखर एक दो या तीन केंडल बनेंगे तो आप बोलेंगे कि यह आप इसको अगर फालो कर रहे हैं तो देखिए अभी क्या हो गया 40% बहले थे आप बताई यह क्या हुआ यह नजर आ रहा है स्क्रीन पर माय कुम्यूटर कर ले बा veterinar कर गया है तो सिर्फ माइक को उपन करे ने बिचार हो और हम एगर यहां से अगर आप पेशन्स नहीं रखो के चाहे वो स्टॉप मार्केट हो चाहे वो आपके लाइफ के मैंटर्स हो चाहे वो आपके ऑफिस के मैंटर्स हो अगर हम पेशन्स नहीं रखेंगे तो यह आपका नतीज है स्क्रीन पर दिखरा होगा तीस चालिस परसेंट लेके खुश होने वाले अगर पेशन्स रखते तो ताउजन परसेंट तक भी कर सकते थे कितने परसेंट कर सकते थे वाई पताईए आउजन परसेंट परसेंट हम लोग 5-10-15 परसेंट के राकेटां उड़ा रहे जबके वही परसेंट के अंदर हम वही पेशन्स किता था जो बतायगा था मंत्री हिस्टोग्राम को फालो करते तो आस तक मंत्री हिस्टोग्राम विराइन की समझ में आरी बाता है जिस मंत्री इस्टोग्राम की बुनियाद पे लिए थे उसी को उमपारों नहीं करें ना फ्री पैलर्स बने ना उग बने तो मैं चाहरा हूं कि आप लोग अपने कन्विक्शन को बिल्ड करें आपको अपना पेशन्स लेवल को बढ़ाना है तो वापस की खिद्मत की जर्णी हो चाहे हो आपके बच्चों की परवरिश की जर्णी हो पेशन्स इसकी टू सकस्स तो रिपीट करो मैं फाइफ पीस लाइफ क्या है प्रेयर प्राइटीज पीस पॉजिकिवटी और पेशन्स अब यहां पर इस सारे चीज़ें तो समझ में आ गई ह क्या है डेलीगेशन का मतलग इंगलिश में काफी बड़ा है सिंपल लैंगेश में आपको डेलीगेशन सम्झाहएं कि कोई भी काम का कंट्रोल आपके हाथ में रहें समझ लीजिए कोई एक ट्रेड अइंटिफाई करे उसकी ट्रेड की लेने की पूरी जानकरी आपके पास होनी चाहिए क्या आप चाहते हैं कि ट्रेड लेने की जानकर एक ड्र नेम साव के पास रहा और में बार बार पूस्ट ले सकते को बताएंगे बताएगे बताइए पैसा आपका त्रेट की सेलेक्शन आपकी तो कंट्रोल आपका होना चाहिए नहीं होना चाहिए बताए इसको कहते हैं डेलिगेशन मतलब फुल कंट्रोल और डिसीशन है अब यह टास्क है मुझे नहीं पता आपके क्या क्ल से सुबह में टास्क आएंगे उस टास्क को आप डेलिगेट करो आप जंडा लेके जाओ भाई महीं करूंगा सेल महीं करूंगा मैं इंचार्ज हो मेरे जेब का पैसा मेरी मेहनत का पैसा मै उस टाक को सेलेक अब फरसन है आपके आफिस में किसी से काम तराना है तो उस टाक ने रखा है कि मैं उस फटाक, पर हमकरीजा कीज़ County क्या बहतरीन चीजें उस चार्ट के मैं डिसाइड करूंगा आफिस में घर में काम कराना है आपके चार बच्चे हैं किसी एक बच्चे से काम कराना है तो आप तरेक्ट बच्चे को चूज करोगे जो टूविलर चला सकता है मार्केट में जाके सही से भाव कम ज्यादा करके सामाला सकता है तो यह चूज दें परस्ट सबसे पहले आपको वो टास्क आपके हाथ में उना चाहिए सकेंड यू निद तू चूज दा राइट परसन थर्ड प्रवाइड क्लियर इंस्ट्रक्शन बच्चे को दोगे कि भाई तुम सो रुपए से नीचे का ही माल खरे दोगे या आप गाड़ी को सही पार्किंग की पर खड़ा होगे या कि आतर्व में यहां पर आपके मार्करित में आपका मैंन क्लियर मेरे से है कि मैं यह मेरे से निचेंगा निकल जाओगा यह आपका प्रॉइड आप खुद करें कि मैं एक बॉंडेल होकी है इंसक्शन में चलूंगा आपने नतीजा सावधानी हटी दुरगाटना घटी है पूर्ट करो आपके हर एक प्रोग्र स्कूर मॉनिटर करो दूसरों को मत पूछो क्या अपको तो इसी तरीख से आपको हर एक काम का अपना अपना सेट अब नहीं तो यह एक हो गया आपका टाइम मैंनेजमेंट का अब इसके अंदर जो अभी तक मैं तेकनीक्स बताई कि जो अभी तक ने शहजाद भी और माशाला समीर भे ने जो बता है वो तो रियल लाइफ पे बेश है अब यहां पे हमको देखना है कि एक दिन में 24 घंटे सब के होते हैं आपके मेरे दूसरों के अब उन 24 घंटों को कैसे इस्तिमाल करोगे अब आप गया है है इमिदेट काम क्या है नॉट इंपोर्टेट काम करना है वाट रहें चववीच गंटे में आठ आठ गंटे साथ गंटे स्लीप प्लेस पांच हो गये आठ अट प्लस साथ तेरा गंटे बचे कि इतने 9 घंपोर्टेंट इन आपको अपको वहां फैमिलिय। इनको आप 3-3 घंटे के HFS फार्वॉला पर डिवाइड है तीन घंटे का आपको जरूरी देना है हेल्थ पर ध्यान देना है फजर के बाद मैं कोशिश करूं आधान तक जिम जाता हूं या घर के खरीबे पार्क में जाता हूं एक घंटे, एक घंटे का हेल्थ एक घंटे का हाइजिन मतलब हमारे जरूतों को पूरे तो इसके साथ एक घंटा वे दो तो तोड़ रहा है खुद्रती उसूल को तोड़ रहा है हां एक घंटा फिरेंट्स है फ्रेंट्स आर्ल ड़ी आपको online आपको लिए तो एक हंटा भी आपके करतो ट्रेडिंग को दाल दो तो मैंने 2 गंटे ट्रेडिंग के लिए यह जらूरी है हर एक नमाज 10 मिनिट मैक्सिमम 15 मिनिट पूरे सुन्नतों वित्वरों के साथ तो पांच नमाज है फिफ्टीन फैसा फॉट्टी फाइव मिनिट्स जारूरी है आपका टाइम देना उसके बाद वन हवर सोशल सर्विस वन हवर साउल के लिए एक घंटा स्माइल के लिए य पांट गूंते पाइवार्ट इंशाएल्ला, जि जरूर पालो करो पांच जो फॉर्मूलिस बता हैं जिसमें फैमली को टाइम देना, इभादात को टाइम देना, सोने साथ घंटे देना, भले ये 5 घंटे रात में सो जाओ जाओ देड़ दो घंटे दो पार में भी सो लो या नहीं किसी को एक शॉट में सोना है साड़े ग्यारा बज़े बंद करो साड़े पांच बज़े अगर फजर सारे पांच नहीं सेशन्स रिकॉर्ड होके भी मिल जाते सेशन्स आप बात में भी देख लेना सबसे पहले प्रि इंगलिश का बड़ा भारी वर्ड है उसको मैं एजी लिए कहता हूं याने आपकी वह आदत वहरकर जिससे आप अपने जिसम को अपने मेंटल और फिजिकल हेल्थ को डैमेज करें समझ लीजिए कि ए प्रोक्रेशनेशन नेगेटिव वर्ड है प्रोक्रेशनेशन क्या है एक नेगेटिव वर्ड है इसमें कई लोग फस रहे हैं डैली तैने बेकार उलजलूल बहसों में चले आ रहे हैं जिसमें आपकी फिजिकल हेल्थ भी खराब मेंटल हेल्थ भी खराब क्या बोल सकते हैं कोई इसमें उजचसा है क्या कोई ऐसे सिचुशन में गया है जहां पर अपना जहन भी खराब कर रहा है और जिसम भी खराब कर रहा है कोई बोल सकते हैं सिचुशन साते हैं इसे लाइफ में जी आते हैं डोपसाँ लेली लाइफ में इसको ओवरकम करना है यह रियल लाइफ सिनारियो है रियल लाइफ सिनारियो है कि आपके अपने बिहेवि मैं विलेन हूँ क्या हूँ क्या तो हम ने उसको कैसे ओरकम किया अलहम्दिल्ला थैंक्यू मुझे बहुत खुशी अपने डॉक्टर डैंग बुले आज देखो डॉक्टर डैंग से मेरा नाम जाना आता है तो मैं उसके खुश होतों की बुरा होतों बताओ बोलो भाई खुश होतों तो आपके अपने जो चीज में अगर उलजने से आपके जिसम भी खराब होता आपकी रूख भी तकलीफ होती उसको आप लाइट लेना है खली वली करना है तो यहां पर आपको अंडर्स्टैंड करना है कि कौनसे रीजन से आप उस सिचुशन में जाओगी उस रीजन को आप अंडर्स्टैंड करो और उसको एलिमिनेट को यह एक सिचुशन होगी हुमिलिटी या आपके अपने जैसे कहते हैं मेरी अपनी इज़त पर आ गया था यह एक जगे पे लोग अपने जिसम को और अपने रूख को इन्हें साहूल को खराब कर लेती एक सिचुशन होगी और एक एक चालेंज देता हूँ जतने भी लोग अकेडेमी में आ रहें इतने सारी चीज़ें मैं कहां से शुरू करूं मुझे ना फंडेमेंटल आता ना मुझे टेक्निकल आता मट उनको क्या चाहिए पैसा कमाना चाहिए प्रॉब्लम के आज 22 सक्तंबर 2024 को जाइन कर एकेडेमी और मुझे फॉरन पैसे क हमाना तो वहां पर वो क्या करेगा अपने जिसम को अपने सल को टेंशन में जालेगा कि वह दिन रात तरह्यूंड में नहीं उसको क्या करना है चोटे हो ब्रेक करने सबसे पहले मैं सीखोंगा बैसिक्स और सिटा दिया एक गंटे की वीडियो देख लिए उसके बाद मैं इसके लिए उसके बाद आरे से क्या इसके लिए छोटे छोटे चोटे यानि अगर आपके पास दो मिनिट का टाइम है और एक टास्क है कि वो दो मिनिट में निपड़ जाएगा समझ जाओगे तो आप वो दो मिनिट का काम पहले करोगे यह एक घंते वाला काम पहले करोगे बताइए लाई में कौन सा काम पहले करेंगे तो आपको इस तरीखे से ये नेगेटिव को पॉजिटिव में बदलना है यार इतना डिफिकलत है यार समझना बट इजी क्या समझना है में सीडी का मतलब क्या है लिख लिए मुविंग एवरेज कानवर्जेंस डिवर्जेंस समाज गया और इससे का बेसिक डेफिनिशन के रिलेटिव स्टेंट इंडेक्स सेवेंटी का कुछ बता रहें 30 में मतलब ओवर सोल्ड हो गया 70 का मतलब और और ब्रॉट हो गया बस छोटे चोटे टास समझ लो नोट्स दिख लो और उन एक्चीवमेंट्स पे खुश हो जाओ अगर उन एक्चीवमेंट्स पे आपको रिवाड नहीं करोगे कोई आके आपको गिफ्टें देगा अलंदल आपने आप से प्राउट फिल करना दो म जैसे आप टास्क वन क्प्रीट हो गया तो हमको क्या करना है और इसको आपको झोटे चोटे टास्क को न टाइम फ्रेम पर खतल करना है जैसे जिसे आप टास्क वन कप्लीट हो गया तास्क टू प्याओ टास्क तरी प्याओ इस तरीखे से आप गोल सेट करो इसलिए मैंने आपको एक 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 पॉइंट को निपताओ और उन निपतने वाले मोमेंट को एंजॉय करो यह मत देखो कि मुफ्तिनुर साब को तो दस च ने छोटे छोटे टास्क को एंजॉय करो इस तरीखे से आपके टाइन को मैक्जिमाईज कैसे करोगी यूज तो आपको सबसे पहले आपका गोल डिफाइन करना है कि भाई मैं अंडरस्टैंड कर लिया शेयर मार्केट में टेक्निकल आना इससे सीखना जरूरी है एक आगे कोई भी चीज की बेसिक से शुरू करो एकदम जाते मीटिंगों में बढ़ जाते पहले बेसिक नहीं आता डक्तर साब यह क्या है डक्तर साब यह नहीं समझा डक्तर साब भी नहीं समझा अरे भाही आप जो है न कोई एक बीमार थे डाक्टर के पास पहुंचे हो आप तब से पहले यार भई बेसिक्स तुसी को उसके बाद एक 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 टापिक का जैसे कि कहा मैं सबसे पर किताब उठाओ लिखो एक्सपोनेंशेल मुविंग एवरेज एक से लेकर हजार तक कभी हो सकता यह में से बहतर और क्या है एसे में नहीं है वेटेड मुविंग इसकोल्टिक मुविंग इस तरी से आप हर एक चीज़ का इन लो बट सबसे पहले वापस वही आएग नहीं यह में नाइन टॉन्टी यह में टूहरेड बेसिक्स तो ले ले अब यह लाएगा कहां से बेसिक से पैसा जैने की ज़रूत तिंग साब बता रहो जब आपको पैसे के बगार प्री में मिल रहा है आनलाइन रिसॉर्स कैप्सुल अकैडमी है यूटूब है वेबिना प्री कुछ अधा शेडूल करो टाइम्स दो यह नहीं कि घरवालों को पूरा टाइम नहीं दे रहे पूरा पढ़ने के लिए नहीं पांच घंटे आप ट्रेडिंग के लिए निकाल सकते हो आठ गंटी जॉब कर सके उन पांच घंटे में एक घंटे अपने आपको दो कैप अधर आके डक्टर साब आज क्या लूँ आज क्या बेचू कुछ भी मतले पैसे ज्यादा है तो मेरे को दे दे बगएर पेपर ट्रेडिंग के बारा यहां आप तक पढ़ने के बाद है उसके बाद आप पेपर ट्रेडिंग एप्लिकेशन में भी हमारे कर सकते माशाला साह बढ़ रहा है फाता ashes जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है आपकी कौंति टी कुंना क् BB देखना कि तरे रहा है और पर नीच्चि अचरा माइनश वन परसें लॉड दो प Er्म मैंनस 4% पता हैं ना सिर ना वालूम ना पैर ना वालूम ना कुछ नहीं दस्टॉक वाट समझदारी के दो स्टॉक ले लिए बैठे रहे उसके पूरे वीकली संप्रोड़ बैठे रहे यकीन मालिए दस्टॉक में आपने जतना एक मैने में जो ओर ट्रेडिंग किए उसमें को लाग रहा कि आपने ज्यादा प्रोफिट बिना नहीं दस्ट टॉक के ब्रोकरेज यह वो मिला कि आपको माइनस हजार रुपए मिलेंगे यहां पर दो ट्रेड भले चार-चार-चार-पांथ परसें प्रोफिट दे दिये आप यहां पर हो सकता है दो से तीन हजार बैटे जाज हजारों सवलों तक वीडियो जाती है लाइव में 300-400-500-600 बैट रहें कोई प्राउट बुव्मेंट नहीं है अपने को क्यों हमारा फोकस क्वालिटी पर है कौन्टिटी पर याद रख लो क्वालिटी को ही कौन्टिटी फालो करता है आपको आपकी ट्रेडि पोगए कॉलीटी वाली स्किल्स तो एक ही मानि जो भी आप ट्रेड लेंगे प्रॉबिटी 80 फरसेंट हो जाएगी 60 फिर प्राउट में बल्ले बल्ले तो इतना सब करने के बाद आपको रिवीव करना है आपका assessment करना है कि क्या वहीं कि मेरा जो assessment था एक फलाने सटॉक में और अपने एरियास आज भी मैं अपने एरियास को इडेंटिफे करते हूं जहांपे मुझे इंप्रुमेंट करना है कोई भी पर्फेक्ट ट्रेडर इंवेस्टर होई नहीं सकता वैरन बफट को भी जाके पूछो बोलता मैं यह पढ़ रहा हूं यह टेखनीक सीख रहा हूं यहीं मानिए ट्रेडिंग इस सच्छेन आठ विच थी लर्न तिल दा लास्ट लाइव लास्ट मिनिट आफ यूर लाइफ याने ट्रेडिंग हो या कोई भी हो उसको आपको आखरी दम तक सीखते रहें नहीं नेवर ए पर्फेक्ट ट्रेडर विल कम ना आया है ना आएगा सिचेशन बदलते तो आपको अपनी एरियास को हर रोज हर हफ्ते आइडेंटिफाई करो और उसको अज्जेस्ट करो उसको ताइम दो उसको अपना क्या बलते इंप्रुमेंट दो और फाइनली हमेशा लर्णिंग करते हो एक्स्ट्लॉर नियू हम लगो 1.0, 2.0, 3.0 को सबूत कर रहें माशाला और जैसे कि मैं 1.0 के प्रजेंटिशन में चार यार बलके डाला था कोई भी अगर याद है तुझा कि स्राइट देखो CCI डाला था CCI 20 उसको कर रहे थे शादाब भई है उसको इंप्रू करती है माशाला हमको एक्स्प्लोर करें नहीं टेक्निक उसके अंदर आरे से के बारे में पढ़ाया थे वाजिद भई की स्टेडी को लेकि 3.0 में डाल दिये हम लोग यह में पढ़े थे उसमें 997 महभूब बहला है और अपने को मजबूत कर दिये तो हमको क्या करना है हमारे टेक्निक्स को पॉंस्टेंटली इंप्रूब करते र आपका हर काम स्पेसिफिक होना चाहिए चाहे वो घर का काम हो अगर आप कोई चीज खरीदने जा रहे हो तरकारी खरीद आपको जाएंगी जहां पर आपको ज़ादा अच्छा दाम पर नबेद रहे मेजरेबल रहना चाहिए मेरे सारी 15,000 और मैं मेचर करो 5000 रुपए मैं म बना लो ट्रेडिंग में कि भाई मैं 5% का ट्रेड लोंगा सीट में 20% का में संपोर में 50% का में तो यह अच्यूवेल होगा अच्यूवेल से कैप्सिल में बैड़ गया है बोलेंगे कि डाक्टर साब एक साल में 100% करके दिखाता हूं अरे बेखू नेगेटिव मंत्ली कैप्सिल में बैठ है टाइम दे रख है 12 मनी क्या भी पॉसिबल है क्या बताओ कोई बता सकते हैं नहीं तो हमको अपने को देखिए इन क्वालिटी सब्सक्राइब रहो जो भी काम कर रहे हैं मेजरेबल रहो उसको आप बनाओ रहो रेलेवेंट रहो रेलेवेंट आपकी स्टैडीज देती है और टाइंड होता है आपका पॉसिबल एरिया जितने टाइम में आपको करें यहां पर आपको शेर मार्केट के अंदर जो लोग मैक्सिममन जो होते हैं वो तैम वेस्टर्स होते हैं सुटस्वारी मैं आपको यह बात कह रहा हूं कि कई सारे लोग विस्मिल्ला कर रहा है किस कर रहे होँके चाट डाल के लोगां बूलाके आजओ हमारे गृूप पे हमापको सक्सफोल टिप देते हमारे उसमें आओ हमारे वो फलाने टेकनिक में फलाने धिमकाना में तुमारा पैसा है वो क्यों आपको बोलेगा कि इसमें अप्ट्रेट करो क्यों आपको हॉट टिप्स देगा हॉट नहीं दर आए वह आपको हॉट जो ना वह गरम गरम आपके नोटों को निका तो बताए, what is this analysis paralysis, बहुत इंट्रस्टिंग है, तोई बोल सकते हैं? पर मैंनेजमेंट के स्टुडेंट, MBA पड़े वे? ज्यादा एनदूरी अवाज नहीं, अबर एक चांस दूरूम, बोलो जल्दी, अधिया दूरी अनलीसिस, जी, अब देखो इनलेशिस प्यालिस बड़ी इंट्रेश्टिंग चीज़ है ट्रेडिंग की दुनिया में कल सुबह में सवानों साड़े नौ बज़े स्कैनर में तीन स्टॉक है कितने स्टॉक है भई बोलो तीन स्टॉप है नामा में इंट्रेस्टिंग चमनला आया ठीक है ऑके मार्क सन आया और साथ में चंबल आया प्राब्लम क्या है तीरों वी फिल्टर में आये वन पॉंट जिरों में हो या गोल्डन वे तीनों भी बहत्रीन सेटप पे हैं तीनों की भी 15 मीट क्रॉसर भी है त जबाइब आपको एक ट्रेड लेना है तो वहां पर आपको आता है अइनेलेसिस प्रैलेसे अब लोग में और दिसेशन नहींस करें अब डि साब ठाब बॉल दो उकिसको लेना है या मैं तो ग्रूप में डूल रहा भई तीनों अच्छे मुझे बता दे अरे यार इतना पड़के इतना सेटप बना के आए अब परेशान माइंड ब्लाक हो गया चमन को उठाओं या मार्क्शन को उठाओं चम्बल को उठाओं और इस चकर में आप क्या करते आपकी जो टैलेंट थी उसको कॉंप्रोमाइस कर रहे हैं आपका जो ट करना था इन कीनों में आपका बेस्ट पिक वोस आए आप जिसका चेक करते कॉंप्रेश या इसका वॉल्यूम चेक करते या इसका फलाना देखते बट डिसीशन आप ही को लेना था अगर आप डिसीशन नहीं ले पा रहें तो इस जिसने जिसने अभी ने कहा तू मुच सिस को कुली में दिखा आप लोग क्या करें क्राउट कुफालो करें दक्टर साह रहें मखती साह रहें मैं लेलिया फालाने चलएख साथ लोग राकेट हम ठाइक जालना औरे उटा रहें 10 परसंट पर चला गया श्टक मैं होन जो करूंगा उन 10 पर नस परसंट बॉक करके बिलकुल शेंग बढ़ा हैं बिलकुल सहीं बढ़ा है पार दो पर प्रेसिस लगता है उसके बाद वह नहीं समझने आ तो नदीम भी यह ले ले नदीम भी जब लिए उन्हों सव रूपय को लिए तुमें एक सो दूसरूपय पिले रहे हो नहीं जादा बोले तो कुछ भी नहीं देखता दिल बोला भी मेरा भागता ह। मेरा दिल की feeling है मैं ट्रेड लेता हूँ इसको क्या बोलते हैं भ्यों सिरेडि एक सो पांच रुपे प्यागे बोलो महबत काम आई क्या भी एक बोलो नहीं नफराइब यहां पर ना फॉलो करें यह कहते हैं इमोशनल ट्रेडिंग इस तरीखे से आपको इमोशनल ट्रेडिंग नहीं करने नेक्स आपने आपने इग्नोरिंग लॉंग तर्म गोल्स पता थ इन्वेस्टर इस देश्ट मनी क्रियेटर बेस्ट वेल्थ रोज स्विंग ट्रेडिंग के चकर में बठें दो परसेंट चार परसेंट प्रॉफिट के लिए दस लेते पांच चलते चार पांच भूद भूद अलांबोर्स के गिरते तो आपने लांग टम में बढ़ते ब् तो साथ साथ आप सेशिंग दप्राइस अब यहां पर प्रॉब्म रहे बहुत यह एक चार्ट है नान कंप्रेट फोर्स मोटो का चार्ट में आया देखरों कि चार हजार फांच हजार उपर उपए प्राइज है यह चारहाजार उपए में को लेते हैं मेरे पास तो सिर्फ बारा हजार उपए तीन स्टाक आदे हैंने हमारा उपसेशन बढ़िया प्राइज के साथ अरे मत देखो चार हजार का दस परसेंट भी उतना ही पैसा देता जो चालिस रुपए के स्टाक का दस परसेंट देता बास समझ में आरी भी मैं क्या बढ़ रहा हैं तो हमारे प्र परोशिज करना है कि उसको पर्ड़क्टिवली भी बदाले हमको अपने घर की चलिन परसौनल लाइव को और को प्रोफेशनल लाइब या ट्रेडिंग लाइफ या वर्क लाइफ को बैलेंस करना है सबसे इंपोर्टेंट हमारे प्रॉरिटीज को इडेंटिफे करना है और हमको प्रॉपरली प्लैन करना है डिस्ट्रक्शन को आवेट करना है वीडियो यूटूब पे जाएगी मेरी हर इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है अगर आपके पास दो फ्रॉक्स है को सा खाएंगे इसका मतलब क्या है कोई बताएंगे जो लॉस में उसको पहले सायल करते है जो मुश्किल उसको पिर अधुलबारी बही है है बोलिए जो भी मॉर्निंग में जब से टफ काम होता है न उसको पहले कर लेना चाहिए आपको दिफिकल्ट तास्क को एडेंटिफे करना मोस्ट डिफिकल्ट तास्क यानि अगर ट्र कि मैं में सीटी जल्दी सीख सकता हूं तो सबसे पहले आप क्या सिख लेंगे बुलिए अगर आपको लगए कि आइडेंटिफे करना है को सा मोस्ट डिफिकल्ट तास्क तो इस तरीखे से अगर आप टेक्निकल्ट सिखने जा रहे हैं देख रहें कि भई आपको टेक्निकल स्विकल्स में सीसी डिफिकल्ट लिकरा पर से डिफिकल्ट तको आप कोशिश ख सबसे पहले तफ काम करना है अगर आपको मैं बोलू दो आदते बुरी दो आदते आप पजर की नमास पढ़ना है पजर की नीम और कम करना है स्लीब जी अब ये ये एक दो सिट्यूशन है तो आप स्लीब को कॉंप्रोमेस करोगे या स्लीब को बोले नहीं यार सो लेता हूं चोड़ेता हूं तो विच इस फर्स्टिंग विच विल सैक्रिफाइज अपने इस तास को पार करें तो आखरी में आपका आज जो भी बताया गया वो रिपीट हो रहा है फोकस और मेन प्राइब अपने आपको अज़ेश्ट करो प्रैक्टिस नहीं जाएगा अभी आप ल कोशिश करता हूं कि यह पहले वालग सिच्वेशन दिखिए चाइल इस ग्रेंग बच्चा रो रहा है उसको जरुवत है अटेंशन की ना लिखनेंगे इसमें बताईए बताईए का लिखेंगे सब बताएं अब लिखेंगे तो आप क्या करना वालों अब आपको पैट पे इमेडियेटली ठीक है इमेडियेटली हो इट कर दो कर दो अच क्यों तो आप यहां पे बाग में कर लेना हो गया तो अभी नहीं हो आपने लिख लिए अपने आपने लिख लिए नेक्स्ट टास्फ देखने चलिए मेरे दोस्तों को कॉल कर रहे हैं आज शाम में या तभी भी वह बीमार था तो यह टास्क कहां पर जाएगा तो कॉल माई फ्रेंड्स अब ट्रेडिंग करते बठें तो आप क्या करोगे बताइए इसमें काली क्रेंश को कुन सा कैटेगरी में है दोस्तों मुट नॉट करना है इंपोर्टन बट नॉट अर्जब तो कॉल माई ब्रदर और सिस्टर और है अपडेट है तो इस तरीके से आप एड़ कर दो चाहिए तो आप डिजिटली आड़ करो एक्स्टेंशन भी आपको दिया जाएगा आप करने मुझे भी अभी मिला माशालों जम्हें प्र ओल्ड पेरेंट्स मेडिकल इस्यू से दस बज रहे हैं मस्त तुझे प्रॉफिट हो रहा है अलकले मैंस में दस परसेंट बट अम्मी अबबा बीमार होगे यह तास्क आ गया कहां डालेंगे इसको बोलिए अर्जेंट इंपोर्टन अर्जेंट इंपोर्टन आड़ कर ले सब्सक्राइब करके लिखना है पेरेंट सिक नीट इमर्जेंसी है ठीक है ऐसे लिखो इमर्जेंसी इसको आड़ करो वेरी गुड नेक्स्ट टास्क लेते हैं तो बिकम फुल ताइम ट्रेडर कुटिंग दी प्रेसेंट जॉब बोलो वही कांप डालना है अब्दुल बार अब नावकरी छोड़ना है फुल टाइम ट्रेडर बनना है यह तो किसी भी कॉलम में डाले तो अच्छा है मैं आप लोग को बताता हूं कि ना नौट इंपोर्टेंट यह तास्क आपको ना ही अपनी तो राय दे सकतो ना नेरा ही तो ट्रेड बुक बढ़ते है आईशनवर कॉमर पुक चाल रहा है ना है टास्क है मैं सोच लिया हूं कि दो नए टेलिग्राम चैनल है दस में आरड़ी हूं तो क्या करना है काहां डालना है इसको आप इंपोर्टेंट नो नीड टू जाइन न्यू टेलिग्राम चैनल्स ठीक है आप समझो मैं इसलिए फोकस करूं दस जगे भटोगे पूरा ले लेता हूं ताकि आप लोग एसांपल में कि घर की लेडिकों ट्रेडिंग सिखाना है चाहे वाइप और सिस्टर शोंक कि इसीष्टर्स को टूड ट्रेडिंग्र सिखाना है एकि इस तरीफेंसे आप अपने तुस्टडी फंडमेंटल्स अंटेकनिकल्स आफ स्टॉक मार्के जी बताई तुस्टडी फंडमेंटल्स आफ स्टॉक मार्के नॉट इंपॉर्टेंट बट अरजेंट इसके बगार तो जिंदगी चल जाएगे ट्रेडिंग शुरू कर चुके टेकनिकल्स इसमें अब डीटेल लिख लो एसे लिखो एम में लर्निंग्स उसके बाद कर दो उसके बाद आरेस साइड लर्निंग्स आपको कल बैठके तास्क आपके सामने आएंगे प्रश्च को लिख लो तो आप देखेंगे कि बच्चा रो रहा था और मैंने टास्क कर दो खट गया इस तरीके से आपको पता चलेगा कि यहां तो मुझे नजर आ रहे हैं ताके भूल भूल या नहीं होगा आपके साथ देखिंगे इतने सारे टास्क बढ़े विए हैं च झासरी कि यहां तरीके से दो भूल नहीं होग पताए gen है यहां जिदे ओनेंगे